गर्मी का मौसम होता है और आधी रात हो रही होती है। आधी रात में चंगू और मंगू अपनी बाइक से जंगल के रास्ते में जा रहे होते हैं। दोनों ने काफ़ी पी रखी होती है और चंगू को कुछ ज़्यादा ही चढ़ी हुई होती है, इसलिए वो गाना गुनगुना रहा होता है। वो बाइक पे पीछे बैठा गाना गुनगुनाते हुए जा रहा होता है। दोनों लोग चोर होते हैं जो रात के टाइम आसपास के गांवों में जाकर चोरी किया करते थे और ऐसे ही सन्नाटे भरे रास्तों से वो लोग जाया करते थे, इसलिए उस रास्ते पे एक भी गाड़ी नज़र नहीं आती है। मंगू पीछे मुड़ के देखता है, वो बोलता है कि तुझे ज़्यादा ही चढ़ गई है। तभी अचानक से उसकी बाइक का टायर फट जाता है और मंगू गाड़ी रोक देता है। चंगू और मंगू इधर उधर जंगल की तरफ देख रहे होते हैं, उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा होता। तभी चंगू बोलता है कि तूने बीच रोड पे गाड़ी क्यों रोक दी, पागल हो गया क्या? तभी मंगू बोलता है, लग रहा है तुझे ज़्यादा चढ़ गई है, तुझे टायर फटने की आवाज़ नहीं सुनाई दी क्या? बाइक का टायर फट गया है, इसलिए मैंने गाड़ी यहाँ पर रोक दी है। तो चंगू बोलता है, तो फिर इधर उधर क्या देख रहा है, कोई गाड़ी आएगी तो उससे लिफ्ट मांग के निकल जाएंगे। वो देख सामने बोर्ड लगा हुआ है, रामपुर 2 किलोमीटर है, चलो रामपुर ही चलते हैं, आज वहीं के ढाबे में रात बिताएंगे। मंगू बोलता है, नहीं, इस टाइम रामपुर नहीं जा सकते, रात के टाइम वहाँ भूत लोगों का राज होता है, लोगों को मार देते हैं। तभी उन लोगों को लेडीज़ परफ्यूम की खुशबू आती है और दोनों इधर उधर देखने लगते हैं। तभी वो देखते हैं जंगल की ओर से एक खूबसूरत सी लड़की निकलकर रामपुर की तरफ जा रही होती है और वो दोनों भी बोलते हैं कि क्यों ना हम लोग भी इसका पीछा करें, लड़की अकेली लग रही है, इसके साथ तो कोई है भी नहीं। और दोनों पीछे हो लेते हैं। कुछ दूर तक वो दोनों उस लड़की का पीछा करते हैं और फिर चंगू उस लड़की के आगे जाकर उस लड़की का हाथ पकड़ लेता है और चंगू उसकी आंखों में देखता है तो वो देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि वो कोई इंसान नहीं होती। अब चंगू का सारा नशा उतर चुका होता है और उस लड़की का हाथ वो छोड़ देता है। तभी वो लड़की ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती है और चंगू से बोलती है, क्या हुआ, मेरा हाथ क्यों छोड़ दिया? जो करने के इरादे से आए थे वो नहीं करोगे? चंगू बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और वो डरते हुए पीछे की तरफ कदम बढ़ाना शुरू कर देता है। वो धीरे धीरे पीछे जा रहा होता है, तभी वो लड़की आकर उसका गर्दन पकड़ लेती है और उसके गले में अपने धारदार नाखून घुसाना शुरू कर देती है। उसके नाखून चंगू के गले के अंदर काफ़ी अंदर जा चुके होते हैं और चंगू की वहीं पर मौत हो जाती है।
ये सब देखकर मंगू के पैर तले ज़मीन खिसक जाती है और उसका सूद बूद सब खो जाता है। तभी अचानक से वो लड़की पीछे मुड़ती है और मंगू के दिल पे अपना हाथ घुसा देती है और उसका हाथ सीने के आर पार हो जाता है और मंगू भी वहीं पर ढेर हो जाता है। और वो औरत उन लोगों को देख रही होती है और काफ़ी खुश हो रही होती है। उसका चेहरा काफ़ी ज़्यादा डरावना हो चुका होता है और फिर से वो उस रामपुर की ओर निकल पड़ती है। अगले दिन सुबह गांव वालों को गांव वाले सड़क पर दो अनजान लाश मिलती है। गांव वाले उसे देख रहे होते हैं और तभी वो लोग इस खबर को आग की तरह पूरे गांव में फैला देते हैं और सारे गांव वाले उसे देखने के लिए आते हैं। वो लोग देखकर हैरान होते हैं कि इन लोगों को किसने मारा होगा, क्योंकि काफ़ी बेरहमी से मारा हुआ होता है। फिर गांव में अक्सर ऐसी मौत होना शुरू हो जाती है। सड़क पर किसी न किसी की लाश मिलने लगती है। पुलिस वालों को पता चलता है तो पुलिस वाले छानबीन करने लगते हैं और फिर पुलिस वालों की भी लाश मिलना शुरू हो जाती है और ये सिलसिला चलता ही रहता है। कोई इस मौत का कारण जान नहीं पाता और वो लोग ऐसे ही मरने लगते हैं। पुलिस स्टेशन में भी अब कोई पुलिस वाला नहीं रहता।
दोस्तों प्लीज़ हमारे storyplanet0 को सब्सक्राइब कर दे और हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारा बेल आइकन भी दबा दे ताकि दोस्तों आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों ज़रूर से ज़रूर हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक भी ज़रूर करें प्लीज़ दोस्तों, बहुत ज़रूरी है।